नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना YouTube channel Jharkhand Gk study में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे स्वतंत्र भारत के प्रधानमंत्री एवं उनके कार्यकाल। यानी कि दोस्तों, हमारे भारत देश आज़ाद होने के बाद, यानी कि 1947 के बाद 2022 तक के बीच कितने प्रधानमंत्री बने और उनके कार्यकाल कितने दिन तक रहे थे, उन सभी के बारे में दोस्तों डिटेल में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं, आप वीडियो के अंत तक बने रहें। दोस्तों, हमारे भारत देश आज़ाद होने के बाद जो प्रथम प्रधानमंत्री बने थे वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो कि 15 अगस्त 1947 से 27 मई 1964 तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहे थे। उनका कुल कार्यकाल 16 साल दो सौ छियासी दिन था। इसके बाद दोस्तों, दूसरा नंबर में जो प्रधानमंत्री बने वो थे गुलजारी लाल नंदा, जो कि 27 मई 1964 से 9 जून 1964 तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहा। उनका कुल कार्यकाल तेरह दिन का था। इसके बाद दोस्तों, तीसरा नंबर में जो प्रधानमंत्री बने वो थे लाल बहादुर शास्त्री, जो कि 9 जून 1964 से 11 जनवरी 1966 तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहे। उनका कुल कार्यकाल एक वर्ष 216 दिन था। इसके बाद दोस्तों, फिर से एक बार गुलजारी लाल नंदा प्रधानमंत्री बने, जो कि 11 जनवरी 1966 से लेकर 24 जनवरी 1966 तक रहा। उनका कुल कार्यकाल इसके बीच तेरह दिन का था। अगला दोस्तों, चौथा नंबर में जो प्रधानमंत्री बनी वो थी इंदिरा गांधी, जो कि 24 जनवरी 1966 से लेकर 24 मार्च 1977 तक रहा। इनका कुल कार्यकाल 11 साल उनसठ दिन था। इसके बाद जो पांचवा प्रधानमंत्री बना वो था मोरारजी देसाई, जो कि 24 मार्च 1977 से 28 जुलाई उन्नीस सौ उनासी तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहा। इनका कुल कार्यकाल दो साल 126 दिन का था। इसके बाद जो छठा प्रधानमंत्री बना वो था चरण सिंह, जो कि 28 जुलाई उन्नीस सौ उनासी से 14 जनवरी 1980 तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहा। इसके बीच इनका कुल कार्यकाल 170 दिन का था। इसके बाद फिर से अगला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी बनी, जो कि 14 जनवरी 1980 से 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रही। इसके बीच इनका कार्यकाल चार साल दो सौ इक्यानवे दिन का था। इसके बाद अगला सातवां प्रधानमंत्री बना राजीव गांधी, जो कि 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी से 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहे। इसके बीच इनका कार्यकाल पाँच साल बत्तीस दिन का था। इसके बाद अगला आठवां प्रधानमंत्री बना विश्वनाथ प्रताप सिंह, जिसका कार्यकाल 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 10 दिसंबर 1990 तक रहा। इनके बीच इसका कुल कार्यकाल 343 दिन का था।
अगला जो नौवां प्रधानमंत्री बना वो बना चंद्रशेखर, जो कि 10 नवंबर 1990 से 21 जून उन्नीस सौ इक्यानवे तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहे। इनके बीच इनका कार्यकाल 223 दिन का था। इसके बाद अगला जो दसवां प्रधानमंत्री बना वो था पीवी नरसिम्हा राव, जो कि 21 जून उन्नीस सौ इक्यानवे से 16 मई उन्नीस सौ छियानवे तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहे। इसके बीच इनका कार्यकाल चार साल 330 दिन का था। इसके बाद ग्यारहवां प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी बना, जो कि 16 मई उन्नीस सौ छियानवे से 1 जून उन्नीस सौ छियानवे तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहे। इसके बीच इसका कार्यकाल 16 दिन का था। इसके बाद जो अगला बारहवां प्रधानमंत्री बना वो था एच डी देवगौड़ा, जो कि 1 जून उन्नीस सौ छियानवे से 21 अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहा। इनके बीच इनका कुल कार्यकाल 324 दिन का था। इसके बाद जो अगला तेरहवां प्रधानमंत्री बना वो था इंदर कुमार गुजराल, जो कि 21 अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे से 19 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहे। इनके बीच इनका कार्यकाल 332 दिन का रहा। इसके बाद एक बार फिर से अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री बने, जो कि 19 मार्च उन्नीस से 22 मई 2004 तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहे। इनके बीच इनका कार्यकाल छः साल चौंसठ दिन का रहा। इसके बाद अगला चौदहवां प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह बने, जो कि 22 मई 2004 से 26 मई 2014 तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान रहे। इसके बीच इनका कार्यकाल 10 साल दो दिन का रहा। इसके बाद जो पंद्रहवां प्रधानमंत्री बने वो है वर्तमान प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, जो कि 26 मई 2014 से अब तक प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान है। तो दोस्तों ये रहे भारत देश आज़ाद होने के बाद सभी प्रधानमंत्री एवं उनके कार्यकाल। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और घंटी को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट जरूर करें, क्योंकि दोस्तों आपको प्रत्येक दिन ऐसे ही इस चैनल में Gk से रिलेटेड प्रश्न उत्तर सीखने को मिलता रहेगा। धन्यवाद दोस्तों।